StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों, किसी भी देश के पास aircraft carrier होना अपने आप में एक बड़ी बात होती है, लेकिन सोच के देखिए अगर उस देश के पास कैपेबिलिटी आ जाए उसको बनाने की, मैन्युफैक्चरिंग करने की, तो ये कितना बड़ा एक सफलता होगा। भारत के अंदर कुछ वैसा ही हुआ है। भारत के अंदर INS Vikrant, that is India's first indigenously built aircraft carrier. और जब मैं aircraft carrier कहता हूं तो ये पिक्चर में आप देख सकते हो एक बहुत बड़ा शिप होता है जिसमें से एयरक्राफ्ट भी टेक ऑफ कर सकता है। मतलब ये चलता फिरता एक प्रकार से आप हवाई अड्डा कह सकते हैं, जहां पर जो मिलिट्री के एयरक्राफ्ट होते हैं वो अपने उड़ान आसानी से भर सकते हैं। ये आप देख सकते हो, PM Modi set to commission country's first made in India aircraft carrier Vikrant on September 2। लेकिन इसके साथ साथ मैं एक इंपॉर्टेंट चीज आपको ये बता दूं कि भारत के पास इस समय सिर्फ एक aircraft carrier है जो कि indian navy के पास है, जो कि इस समय चल रहा है। लेकिन ध्यान रखना है, यह है आपका आईएनएस विक्रमादित्य, ठीक है। आईएनएस विक्रमादित्य में अभी भी प्रॉब्लम क्या है कि ये अभी रेट्रोफिटिंग में है, सर्विसिंग में चल रहा है। तो अभी प्रेजेंट में आप देखोगे, जब मैं ये वीडियो बना रहा हूं, आपसे बात कर रहा हूं, तो इस समय भारत के पास रनिंग में कोई भी aircraft carrier नहीं है। तो ये एक चिंता की बात है, क्योंकि भारत की सुरक्षा के लिए, क्योंकि भारत का एक बड़ा जो कोस्टल एरियाज है वो है और इसको हमें रक्षा करना है, और साथ ही साथ इस तरह के aircraft carrier की काफी आवश्यकता पड़ती है। तो इसको डिटेल से समझते हैं कि सितंबर सेकेंड को पीएम मोदी के द्वारा इसकी कमीशनिंग की जा रही है फाइनली, क्योंकि बहुत लंबे समय से इसका ट्रायल चल रहा था, कयास लगाए जा रहे थे कि फाइनली ये कब होगा, कब indian navy के पास आ जाएगा। ये होने जा रहा है सेकेंड सितंबर को। यहां पर हम देखेंगे कि मेड इन इंडिया जब मैं कहता हूं तो इसका मतलब क्या है, इसके अंदर क्या-क्या खास बातें हैं, काफी कुछ जानने को है। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उसके पहले ध्यान रखिएगा दोस्तों, यूपीएससी की तैयारी आप कर सकते हैं by using the code Ankit live. हमारे वेबसाइट और ऐप पर जाइए और वहां पर इस कोर्स को एनरोल करा लीजिए। आपके पास थर्टी फर्स्ट ऑफ अगस्त तक का टाइम है, क्योंकि यहां पर हम आपको कई सारे फीचर्स देते हैं, जैसे कि live classes, answer writing practice कराई जाती है ताकि आप मेंस अच्छे से लिख सको, Prelims की पूरी तैयारी कराई जाती है, ये सारे फीचर्स आपको मिलेंगे। इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जाइए, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले देखते हैं एग्जैक्टली हो क्या रहा है। देखिए, मैं आपको बता रहा था भारत का पहला aircraft carrier, इसको आईएसी कहा जा रहा है, IAC one, that is indigenous aircraft carrier, और जिसका नाम दिया गया है आईएनएस विक्रांत। इसके पीछे भी एक स्टोरी है, वो मैं आपको आगे बताऊंगा कि विक्रांत ही क्यों दिया जा रहा है।
तो ये सेकेंड सितंबर को फाइनली कमीशनिंग होगा। कमीशनिंग का मतलब होता है एकदम लास्ट स्टेज, सबसे पहले लॉन्च होता है, फिर सी ट्रायल वगैरह होता है और फाइनली जाकर ये कमीशनिंग हो जाता है। तो यहाँ पर नेवी के द्वारा बोला गया कि सेकेंड सितंबर को जो ओकेशन होगा यहाँ पर पीएम मोदी ये चीफ गेस्ट के तौर पर भी मौजूद रहेंगे। और Vikrant, जैसा कि मैं बताया, it is the largest warship ever built in India और ये पहला indigenously designed and built aircraft है indian navy का। And it puts India into a elite club, क्योंकि बहुत कम कैपेबिलिटीज है, लगभग पाँच से छः ही ऐसे देश हैं जिनके पास कैपेबिलिटी है इसको बनाने की, और भारत भी इस एलाइट क्लब में शामिल हो गया है। अब हुआ क्या था कि इसकी डिलीवरी नेवी ने अभी कुछ दिन पहले ही ली थी और इसको डिजाइन किया गया है, यह ध्यान रखना है आपको exam पॉइंट ऑफ व्यू से, वॉरशिप डिजाइन ब्यूरो, ये आपका indian navy का ही एक प्रकार से इन हाउस ऑर्गेनाइजेशन है। और ये मैन्युफैक्चर किसके द्वारा किया गया, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड, ये आपको ध्यान रखना है। और इसका डिलीवरी एक्चुअली लेना था ट्वेंटी एट्थ ऑफ जुलाई को, लेकिन उससे कहीं पहले indian navy ने इसकी डिलीवरी ले ली थी। लेकिन जैसा मैंने बताया कि कमीशनिंग का मतलब होता है कि फाइनली नेवी जो है वो इसको समुद्र में मतलब खुद से ऑपरेट कर सकती है। Ship has successfully completed four and final phase of sea trial. तो सी ट्रायल बहुत जरूरी होता है, वो भी कंप्लीट हो चुका है। अब क्वेश्चन ये है कि यहां पर भारत को aircraft carrier की क्यों आवश्यकता है, it is why it is so much important. देखो, aircraft carrier जो मैं आपको बता रहा था कि मोस्ट पोटेंट मरीन एसेट होता है किसी भी नेवी के पास, सबसे इंपॉर्टेंट एसेट आप कह सकते हो, because it has the capability to travel far from its home shores to carry out air domination. अगर आपको लड़ाकू विमान उतारना है जंग के मैदान पर, तो यहां पर आप मान लो अमेरिका से, मतलब जस्ट सोच के देखो अमेरिका के साथ युद्ध हो रहा है, तो अमेरिका तो बहुत दूर है, हम अपने एयरक्राफ्ट तब तक वहां तक भेज नहीं पाएंगे। इसकी वजह से अगर हम अपना पूरा का पूरा वॉरशिप भेज देते हैं, aircraft carrier भेज देते हैं, तो उसके अंदर जो लड़ाकू विमान है वो जा सकते हैं और वहां पर जो भी ऑपरेशंस करना है वो कर सकते हैं। कई एक्सपर्ट्स का मानना है यहां पर कि ये एक देश की स्ट्रेंथ को दिखाता है और, और हाई सीज में हमारी पावर को भी रिप्रेजेंट करता है। Aircraft carrier अगर आप जब भी देखोगे ना, जब भी ये समुद्र पर जाता है तो ये अकेले नहीं जाता है। यूजुअली जब भी स्ट्राइक करने वगैरह जाएगा तो आप देखोगे ये aircraft carrier है, इसके आसपास आपको और भी कई सारे छोटे-छोटे जो वॉरशिप्स हैं वो देखने को मिलते हैं। लेकिन ये जो वॉरशिप्स हैं ये बेसिकली डिस्ट्रॉयर्स होता है। डिस्ट्रॉयर्स क्या करते हैं, इसकी सुरक्षा करते हैं, क्योंकि यहाँ पर aircraft carrier का मेन काम क्या है, मेन काम यह है कि हमारे जो फाइटर जेट्स हैं उसको सही से लैंड करा सके, टेक ऑफ करा सके। सबसे मेन काम यही होता है कि कहीं भी, मतलब दुनिया के किसी कोने में भी जा सकते हैं और वहां से जो, जो हमारे एयरक्राफ्ट्स हैं उसको ऑपरेट करवा सकते हैं। लेकिन इसकी सुरक्षा के लिए यहां पर, ऑल्दो यहां पर कई सारे इक्विपमेंट्स होते हैं, रडार सिस्टम, बहुत सी चीजें होती हैं, लेकिन यहां पर उसकी पूरी तरह से सुरक्षा हो, क्योंकि जो एनिमी कंट्री होगा उसका पूरा निशाना ये aircraft carrier होंगे। तो उस मिसाइल को रोकने के लिए, उसको डिस्ट्रॉय करने के लिए यहां पर जो डिस्ट्रॉयर्स हैं, जो छोटे-छोटे शिप्स हैं, वो आपके तैनात किए जाते हैं और ये कैपिटल शिप के तौर पर जो है हमेशा आगे बढ़ता है। अब क्वेश्चन यहां पर यह है कि आखिरकार मेड इन इंडिया जो वॉरशिप है, ये जो aircraft carrier है, ये इतना बड़ा बिग डील क्यों है? मैं आपको पहले भी बोल रहा था, सिर्फ पांच से छह देशों के पास ही कैपेबिलिटी है कि उसको मैन्युफैक्चर कर सकें, जैसे यूके हो गया, रशिया हो गया, यूएस हो गया, फ्रांस हो गया, कुछ ही देश यहाँ पर इसको मैन्युफैक्चर कर पाते हैं, लेकिन भारत भी इसको ज्वाइन कर चुका है। और स्पेशल बात यह है कि भारत ने डेमोन्स्ट्रेट किया है कि हमारे पास कैपेबिलिटी है। कल के डेट में अगर कोई देश मना कर देता है कोई कंपोनेंट देने से, कुछ करने से, तो यहां पर हम सेल्फ रिलायंस हो सकते हैं, खुद से इसको मैन्युफैक्चर कर सकते हैं। So India has had aircraft carrier earlier too, हमारे पास पहले भी था, जैसे कि ब्रिटिश से हमने लिया था, रशिया से लिया था, लेकिन हमने अभी तक खुद से उसको बिल्ट नहीं किया था। जैसे कि अभी प्रेजेंट में आप देखोगे जो इकलौता aircraft carrier है indian navy के पास, उसका नाम है ins Vikramaditya. ये 2013 में कमीशनिंग की गई थी। लेकिन आपको समझना है कि जितने भी aircraft carrier रहे भारत के पास वो पुराने यूज हुए हुए थे। जैसे ब्रिटेन से हमने लिया था आईएनएस विराट और ins vikrant, ये दो हमने लिया था, ठीक है। लेकिन ये दो आपका वो यूज किया हुआ था और फाइनली इसको कमीशनिंग की गई थी 1961 और 1987 में। तो यहां पर आपके मन में एक और क्वेश्चन आएगा कि मैंने आपको बोला ins vikrant, ये तो ऑलरेडी हमारे पास था। अब क्वेश्चन यह है कि ये जो नया हमने बनाया है उसका नाम भी ins vikrant क्यों रखा है? देखो, जो पहले वाला ins vikrant था, जो aircraft carrier था, उसके साथ एक प्रकार से नेशनल प्राइड जुड़ा हुआ है। मैं आपको बताता हूं कैसे। लेकिन इसको कमीशनिंग कब की गई थी मैंने आपको बताया, हमने यूके से खरीदा था, 1961 में ये स्टार्ट हुआ था, ठीक है। ऑल्दो ये काफी लंबे से समय चलता आ रहा था, यूके ने पहले ही इस्तेमाल किया हुआ था। 1961 में ये कमीशनिंग किया गया और डी कमीशनिंग हो गया ये आपका 1997 में। अब ये जो अगर, अगर आप aircraft carrier देखोगे ins vikrant, ये 19,500 टन वॉरशिप था ये आपका, और इसने 1971 के वॉर में, जो भारत पाकिस्तान के साथ वॉर हुआ था, बांग्लादेश आज़ाद हुआ था, तो उस समय एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया था, क्योंकि हमने क्या किया, ins vikrant को बे ऑफ बंगाल में उतार दिया था, और बे ऑफ बंगाल में उतार कर हमने बेसिकली जितने भी शिप्स आ रहे थे, फाइटर, मतलब कई सारी चीज़ें हो रही थी पाकिस्तान की तरफ से, उनको हमने एक प्रकार से रोक दिया ताकि वो बांग्लादेश तक जो है वो पूरे अपने हथियार के साथ वहां पर ना पहुंच पाए। ये हमारे द्वारा कोशिश किया गया था। और ins vikrant में उस समय बताया जाता है कि 2 squadrons of Sea Hawk fighter jets वो तैनात किए गए थे, तो काफी भारी नुकसान पहुंचाया था, था पाकिस्तान का। और इसी की वजह से वो जो नेशनल प्राइड जुड़ा हुआ है ins vikrant का, उसी की वजह से इस बार भी ये जो बनाया गया है aircraft carrier, इसका नाम हमने ins vikrant रख दिया। अब क्वेश्चन यह है कि जब मैं आपसे कहता हूं कि मेड इन इंडिया, तो इसमें कौन से इंडिजीनियस कंपोनेंट हैं? क्योंकि आपको यह भी समझना है कि जब हम मेड इंडिया इंडिया कहते हैं, इसका मतलब ये नहीं है कि पूरा 100% यहाँ पर जितने भी मटेरियल यूज हुआ है वो भारत का ही होगा, ऐसा नहीं होता है। यहाँ पर बहुत सी ऐसी चीजें होती हैं जो अभी भी हमें इंपोर्ट कराना होता है। तो यहाँ पर आप सबसे पहले देख सकते हो कि बताया जा रहा है कि 76% लगभग कंटेंट जो है वो इंडिजीनियस है, आप कह सकते हैं। और ये जो वॉरशिप है बेसिकली अगर आप देखोगे तो एक जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज सामने निकल कर आई, उसके लिए जो स्टील की जरूरत पड़ती है, जो वॉरशिप का एक स्पेशलाइज्ड स्टील होता है, वो यहाँ पर स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया ने प्रोवाइड किया, तो वो कैपेबिलिटी हमारे पास आ गई और उन्होंने कोलैबोरेशन किया था डीआरडीएल के साथ, indian navy के साथ, ताकि हम इसको बना सकें। तो इसमें हम सेल्फ रिलायंट हो चुके हैं। इसके अलावा यहाँ पर आप देख सकते हो 23,000 टन्स ऑफ स्टील ये इस्तेमाल किया गया है, 2500 किलोमीटर ऑफ इलेक्ट्रिक केबल्स इसका इस्तेमाल हुआ है, 150 किलोमीटर ऑफ पाइप्स, 2000 वॉल्स, इतनी सारी चीजें ये इंडिजियसली यहाँ पर लगी हैं और इसका इस्तेमाल हुआ है। कई सारी जो मेजर इंडियन कंपनीज हैं जैसे कि बीईएल हो गया, बीएचईएल हो गया, केल्ट्रॉन हो गया, किर्लोस्कर, एलएनटी, बहुत सारे कंपनीज इंडियन कंपनी शामिल हुई और इसके साथ साथ 100 से भी ज़्यादा MSMEs, micro small medium enterprises, उनको भी शामिल किया गया है ins vikrant बनाने के लिए। और इसकी वजह से बचाया जाता है कि बहुत सारे जो एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ हैं वो भी सामने आई हैं। तेरह हजार एम्प्लॉयज़ इन एंसिलरी इंडस्ट्रीज, उनको यहाँ पर नौकरी मिली है। और अल्टीमेटली क्या होता है कि जब हम इंडिजिनियसली डेवलप करते हैं चीज़ों को तो उसका बहुत सारा पैसा अल्टीमेटली क्या होता है हमारे इकोनॉमी के अंदर ही आ जाता है। अगर मान लो हम किसी से खरीदते हैं तो पैसा क्या हुआ, वो तो बाहर चला गया। लेकिन इस केस में क्या है कि ये पूरा प्रोजेक्ट का कॉस्ट 23,000 करोड़ के आसपास था और इसका 80 से 85% पैसा, मतलब लगभग 20,000 करोड़ के आसपास, वो हमारे इंडियन इकोनॉमी में वापस आ गया। मतलब इसकी वजह से बहुत ज़्यादा बूस्ट भी मिलता है। तो इसी से आप समझ रहे होगे कि एक, एक एयरक्राफ्ट बनाने की वजह से कितना बड़ा हमारे इकोनॉमी के ऊपर भी इंपैक्ट आता है। इसके अलावा अगर हम vikrant के कैपेबिलिटी के बारे में बात करें तो अभी प्रेजेंट में जो ins विक्रमादित्य है जो हमने रशिया से लिया था, वैसा ही लगभग कैपेबिलिटी आपको देखने को मिलेगा। 44,500 टन ये आपका विक्रमादित्य का वो था। और इसके अलावा 34 एयरक्राफ्ट हम इसमें लॉन्च कर सकते हैं, रख सकते हैं, जिसमें फाइटर जेट्स हो या फिर हेलीकॉप्टर, कितना भी हम रख पाएंगे। इसके अलावा 262 मीटर लॉन्ग है, लंबा है, ये ध्यान रखना है। 62 मीटर वाइड है vikrant और 43,000 टन्स जो वाटर डिस्प्लेसमेंट है वो आपको देखने को मिलेगा। इसकी स्पीड अगर हम बात करें तो 28 नॉट्स, मतलब कि 52 किलोमीटर पर आवर के आसपास आप कह सकते हो। साथ ही साथ बताया जाता है कि 2200 कंपार्टमेंट्स हैं इसके अंदर क्रू को रखने के लिए, 1600 स्पेशलाइज्ड केबिन है ताकि वुमेन ऑफिसर्स और सेलर्स को रखा जा सके। इतना बड़ा है तो ये कैपेबिलिटी आपको मिलेगी। इसके अलावा यहां पर बताया जाता है कि क्या भारत और इस तरह के aircraft carrier मैन्युफैक्चर करेगा, बनाएगा। देखो ये एक बहुत बड़ा प्रश्न है। 2015 से indian navy यहां पर कोशिश कर रही है कि हमारे पास एक और aircraft carrier हो। अभी ins विक्रमादित्य है, ये दूसरा आ जाएगा ins vikrant. तो क्या हमारे पास तीसरा होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? indian navy कह रही है कि जरूर होना चाहिए, लेकिन अभी तक सरकार ने इसका अप्रूवल नहीं किया है। अगर अप्रूवल हो जाता है तो इसका नया नाम होगा, बताया जाता है आईएनएस विशाल, और ये दोनों से कहीं ज्यादा बड़ा होगा, बेहतर होगा। दुनिया के किसी कोने में भी जा सकते हैं और वहां से जो, जो हमारे एयरक्राफ्ट्स हैं उसको ऑपरेट कर पास बताई जा रही है। देखना होगा कि सरकार अप्रूव करती है कि नहीं। वैसे मैं बता दूं कि चाइना के पास ऑलरेडी इससे बेहतर बेहतर के जो और बड़े Aircraft carrier हैं वो इस समय चाइना अपने पास रख रहा है, पाकिस्तान को दे रहा है। तो डेफिनेटली सरकार इस पे विचार कर रही होगी कि क्या अप्रूवल होना चाहिए कि नहीं। बट I hope कि इस वीडियो के माध्यम से जो ये कमीशनिंग होने वाली है पीएम मोदी के द्वारा, वो आपको सबको समझ में आ गया होगा Vikrant के बारे में। जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या बता सकते हो विश्व का सबसे लॉन्गेस्ट वॉरशिप कौन सा है? ये लगभग 342 मीटर के आसपास का है। क्या बता सकते हैं सबसे लॉन्गेस्ट कौन सा है? इसका राइट आंसर आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने बताया UPSC की तैयारी आप कर सकते हैं by using the code Ankit live, ताकि आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिले। I hope कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूँ आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।